Hello friends, welcome back to my channel. This is Ravi. आप देख रहे हैं Golden Bulls. चलो आज के आ, मार्केट की बात कर लेते हैं पहले। आज अगर देखेंगे तो कम्प्लीटली साइडवेज मार्केट था। आ, यहाँ पे मार्केट जब गैप अप ओपन हुआ पॉजिटिविटी दिखाई और यहाँ पे आ, जैसे इस सपोर्ट पे आया, जो मैंने आपको कल ananalysis वीडियो में बताया था कि ये वाला जो है इस पैटर्न का यहाँ पे ब्रेकआउट दिख रहा है और इसका जो प्रोजेक्शन है, ये जो ऊपर का साइड का टारगेट है ये वाला twenty two thousand one hundred forty four, ये हमें देखने मिल सकता है। तो ये वाला जो टारगेट है हमारा हो सकता है कल आ जाए या नेक्स्ट वीक हम इस टारगेट तक पहुंचने वाले हैं। और लेवल्स की अगर बात करेंगे कल के trading सेशन के लिए तो ये वाले लेवल जो है अभी भी वैलिड है और <clears throat> down side के लिए भी ये ये वाले जो लेवल्स है ये वैलिड है, लेकिन twenty one thousand eight hundred से लेके एट हंड्रेड फोर्टी जो है ये कहीं ना कहीं मार्केट के पास एक काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो जब तक आठ सौ के नीचे नहीं निकलता मार्केट तब तक हम बेरिश नहीं होंगे और पॉजिटिविटी की तरफ अगर मार्केट निकलता है तो ऊपर की साइड के आपके पास लेवल्स ऑलरेडी मैंने दिए हुए हैं कल ही कल के ananalysis वीडियो में, वो अभी तक वैलिड है। तो आप एज it is ये लेवल कंसिडर कर सकते हो। तो आज अगर देखेंगे तो यहाँ पे आ, मैंने कल भी बोला था कि हो सकता है मार्केट फ्लैट ओपन हो और यहीं पे पूरा साइडवेज जाए, क्योंकि ये वाले जो कल का जो मूव आया था तो सी के जो ट्रेड्स थे trade थे options थे प्रीमियम, वो काफ़ी हाई हो चुके थे। तो ऑप्शन सेलर के लिए ये सबसे अच्छा दिन था एक्सपायरी का, क्योंकि जो प्रीमियम बढ़ चुके थे वो इन उनको प्रीमियम ईटिंग करने के लिए सबसे अच्छा मौका था, जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से उन्होंने डीके यहाँ पे बेनिफिट लिया। और बाद में अगर देखेंगे ये वाला ओपन होने के बाद में ये वाला डाउन मूव और उसके बाद में ये वाला अप मूव, बस ये दो मूव फर्स्ट हाफ में आए थे। बाद में मार्केट कम्प्लीटली यहाँ पे देखेंगे तो एक साइडवेज रेंज में फंसा रहा पूरे दिन। और लास्ट में अगर देखेंगे तो लगभग डेढ़ बजे के आसपास ये वाला मूव मार्केट में आया है। तो ये वाला मूव भी मैंने कैप्चर किया है। तो ये मेरा फ्री टे, टेलीग्राम चैनल जो है उस पर मैंने ये दिखा दिया था कॉल, तो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। तो ये सिंपल है, कल के लिए अगर मार्केट इसी रेंज में ओपन होता है तो मैंने ये भी आपको बोला था कि मार्केट अगर ऊपर भी निकलने की कोशिश करेगा तो मार्केट के पास जो है ये इमीडिएट रेजिस्टेंस होने वाले हैं। तो अगर आपको कल के लिए लेवल्स मतलब कल के लिए अगर trade प्लान करना है तो ये आप छोटे छोटे टारगेट्स जो है कल के लिए आप प्रोवाइड कर सकते हो, ले सकते हो, मार्क करके रख सकते हो ट्वेंटी टू थाउजेंड। अगर मार्केट कल ट्वेंटी टू थाउजेंड के ऊपर अगर मार्केट क्लोज देता है या यहाँ पे अगर ट्वेंटी टू थाउजेंड के लेवल के पास आसपास होल्ड करता है तो नेक्स्ट वीक जो है हम ये वाला टारगेट या एक नया ऑल टाइम हाई भी हमें देखने मिल सकता है। Twenty two thousand one hundred forty four ये हमारा टारगेट होने वाला है नेक्स्ट वीक के लिए। हो सकता है ये कल भी आ जाए। और एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे मैं पहले ये हटा देता हूँ और डेली में आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे अगर देखोगे आप तो कल के नेक्स्ट वीक में या हो सकता है आने वाले आठ दस दिन में आ, ये हमारा मंथली क्लोजिंग हमें कहाँ कैसे मिलता है उसके ऊपर डिपेंड है। लेकिन ये चीज़ यहाँ पे अगर देखोगे तो एक डब्ल्यू फॉर्मेशन जो है यहाँ पे दिख रहा है। अगर ट्वेंटी टू थाउजेंड के ऊपर मार्केट क्लोजिंग करता है कंटिन्यूस तीन चार दिन के लिए तो आने वाले टाइम में एक नया हाई हम देख सकते हैं, क्योंकि इस डब्ल्यू का ब्रेकआउट हो जाएगा। इसी तरह से banknifty में भी एक पैटर्न मुझे दिख रहा है, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, दिखा देता हूँ। तो चलिए देखते हैं। अभी ये तो हो गया nifty की ananalysis, तो आप लेवल होप ये मार्क कर चुके होंगे सब। और nifty में, banknifty में अगर देखेंगे तो banknifty का भी मैंने सिमिलर बोला था आपको कि इस तरह के इस तरीके से मार्केट एक डाउनफॉल कर सकता है रेजिस्टेंस लेके। तो banknifty भी थोड़ा सा पॉजिटिव ओपन होने के बाद ये कम्प्लीटली यहाँ पे जैसे मैंने प्राइस एक्शन बोला था, बस ये है कि यहाँ इस पॉइंट पे टच नहीं किया, यहाँ पे गैप अप ओपन होने के बाद इस तरीके से एम एम पैटर्न फॉर्म हुआ। लेकिन इसका ब्रेकडाउन मार्केट ने किया तो था, लेकिन नीचे सस्टेन नहीं कर पाया, तो स्लो स्टेडी मार्केट ऊपर गया। लेकिन ये जो रेंज हमने कल मार्क किया था उसी रेंज के बीच में ही मार्केट ने पूरा दिन स्पेंड किया है। और क्लोजिंग अगर देखेंगे तो ओपनिंग से ऊपर दी है, तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी शो कर रहा है यहाँ पे। तो nifty, banknifty में भी अगर देखेंगे तो मैं यहाँ पे एक बार रेजिस्टेंस मार्क कर लेता हूँ कल के लिए। तो banknifty के पास अगर देखेंगे इमीडिएटली रेजिस्टेंस जो है ये वाला पॉइंट है और ये वाला एक पॉइंट है जो कि है forty six thousand five hundred. ये साइकोलॉजिकल नंबर भी है forty six thousand five hundred. तो इसके ऊपर मार्केट अगर सस्टेन करेगा तो ऊपर के टारगेट भी हमें कल के trading सेशन में देखने मिल सकते हैं। तो मैं इसे मार्क कर देता हूँ प्राइस लेवल से।
तो ये वाला हमारा होगा फर्स्ट टारगेट और ये होगा second target forty six thousand five hundred twenty six. इसके ऊपर थर्टी ट्वेंटी के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो forty six thousand eight hundred twenty five तक के टारगेट हम देख सकते हैं bank Nifty में कल के लिए। क्योंकि क्लोजिंग अगर देखेंगे तो काफ़ी अच्छी दी है, लेकिन यहाँ पे इमीडिएटली रेजिस्टेंस भी है, तो ये सस्टेन करता है कि नहीं करता है ये हमें कल ओपनिंग के बाद ही पता चलेगा, प्राइस एक्शन जैसे फॉर्म होगा उस तरीके से। तो नीचे के डाउन साइड के जो टारगेट है, अगर आपको बेरिश साइड अगर पोजीशन बनानी है तो यहाँ से अगर मार्केट नीचे की साइड निकलता है तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड जो है आपका फर्स्ट टारगेट इमीडिएटली सपोर्ट होगा। तो यहाँ मार्केट क्या करता है, यहाँ पे नीचे और फर्दर ब्रेकडाउन करता है या सस्टेन करता है या सपोर्ट लेके बाउंस करता है, ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। ये देख के प्राइस एक्शन देख के ही नीचे की साइड के जो टारगेट्स है, अगर फोर्टी सिक्स थाउजेंड अगर ब्रेक करता है मार्केट तो जो नेक्स्ट टारगेट होगा forty five thousand seven hundred fifty का। यहाँ तक ये सपोर्ट जो आज सपोर्ट लेके बाउंस किया है मार्केट ने, ये मैं इसको आगे थोड़ा सा खींच लेता हूँ। ये होगा आपका, ये भी एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो यहाँ से एक तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड के पास अगर बाउंस लेता है, मतलब यहाँ पे कुछ देर होल्ड करता है, तो यहाँ से भी मार्केट बाउंस बैक कर सकता है। अगर उसको ब्रेक करता है तो forty five thousand seven hundred and sixty या सेवेंटी से बाउंस कर सकता है मार्केट। अगर उससे भी नीचे निकलता है तो नीचे की साइड के लिए आपके पास टारगेट ऑलरेडी मैंने प्रोवाइड किया है, और ऊपर की साइड जो है ये वाले दोनों टारगेट है forty six thousand five hundred twenty six और forty six thousand eight hundred twenty five. तो ये थे bank Nifty के लेवल्स कल के trading सेशन के लिए। और bank Nifty का bank Nifty में भी पैटर्न जो फॉर्म हो रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे भी अगर देखोगे तो ये एक डब्ल्यू फॉर्मेशन कहीं ना कहीं हमें दिख रहा है। तो फोर्टी सेवन थाउजेंड या आने वाले नेक्स्ट वीक में जो है हम आगे के जो टारगेट है तो फोर्टी एट थाउजेंड तक हम जा सकते हैं। और Nifty ने भी अगर नया ऑल टाइम हाई लगाया तो bank Nifty भी कहीं ना कहीं नया ऑल टाइम हाई लगा सकता है। तो आने वाले नेक्स्ट वीक में जो है हम फोर्टी एट थाउजेंड तक मार्केट जा सकता है और Nifty भी कहीं ना कहीं हमें बुलिश साइन दिखा रहा है। तो ये था Nifty bank Nifty का ananalysis. अगर आप अभी भी मार्केट से अभी चैनल पे अगर नया हो, पहली बार अगर ये वीडियो देख रहे हो तो आप हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल का फ़ायदा उठा सकते हो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, जो कि मैं दिखा देता हूँ आपको। ये मेरे चैनल का इंटरफेस है Golden Bulls नाम से। यहाँ पे हम डेली Nifty bank Nifty का ananalysis वीडियो कुछ अगर आप बिगिनर हो तो इंडिकेटर बेस अगर आपको कुछ स्ट्रैटेजी चाहिए, कुछ अच्छे इंडिकेटर हम यहाँ पे ananalysis वीडियो में मैंने डाले हुए हैं, आप वो वॉच आउट कर सकते हो। और यहाँ पे स्विंग trading के लिए स्टॉक्स हम प्रोवाइड करते हैं और लॉन्ग टर्म के लिए कुछ अगर स्टॉक होते हैं, कुछ अच्छे ब्रेकआउट अगर हमें दिखते हैं तो हम यहाँ पे वो लेवल भी प्रोवाइड करते हैं। और कुछ पेनी स्टॉक्स भी हम ananalysis वीडियो शेयर करते हैं। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये सब एजुकेशनल पर्पज़ के लिए, ये कोई भी बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आपको कुछ बाय सेल करना है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस लेके कुछ investment कर सकते हो। और ये अगर देखोगे तो ये हमारा Golden Bulls नाम से टेलीग्राम चैनल है। इसका अगर फ़ायदा आपको उठाना है तो यहाँ पे राइट हैंड कॉर्नर में जो आपको ये क्यू आर कोड दिख रहा है वो आप अपने मोबाइल से स्कैन करके इस चैनल से चैनल से जुड़ सकते हो। आज अगर देखोगे तो एक बज के बत्तीस मिनट में मैंने ये ज़ीरो ज़ीरो trade दिया था, एक twenty one thousand nine hundred का सी बारह से पंद्रह रुपये, लेकिन उसने अगर देखोगे तो सत्रह रुपये लो लगाया था और वहाँ से उसने बाउंस किया और लगभग सेवेंटी सेवन रुपीज़ का उसने हाई लगाया है। यहाँ पे अगर देखोगे आप तो ये सेवेंटी सेवन रुपीज़ का उसने हाई लगाया। और उसके बाद अगर देखोगे तो मैंने सेकंड वाला भी ये trade दिया था, लेकिन ये थोड़ा सा लो कन्विक्शन trade था। ये भी ज़ीरो ज़ीरो trade था, दो बज के चौबीस मिनट चौबीस मिनट में मैंने दिया था। Twenty one thousand nine hundred fifty का सी मैंने दिया था पाँच रुपये, लेकिन वो टाइप करते करते ही नीचे आ गया। तो मैंने बाइंग का जो लेवल है इसका पाँच रुपये दिया था। और पाँच रुपये से अगर देखोगे तो देखोगे तो इसने भी पैसा डबल कर दिया है, तो ग्यारह ग्यारह प्लस जो है इसने हाई लगाया था। तो अभी भी अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। तो वीडियो अगर फ्रेंड्स आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। आज के लिए इतना ही, thank you.